नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ जब रोज सुभे होने लगे ऐसी बातें तो समझ लें बदलने वाली है आपकी किस्मत और पैसों की परेशानिया दूर होने वाली हैं तो जानिये दोस्तों मा लक्षमी से जुड़े 15 सुभ सुभ उड़ते ही संक या मंदिर की घंटियां सुनाई दे तो वह बहुत शुब होता है यदि जागते ही हमारी नजर दूद या दही पर पड़े तो यह शुब संकेत माना जाता है यदि किसी व्यक्ति को दिन में या रात में गन्ना दिखाई दे तो निकट भविश्य में धन संबंधी सफलता मिलने वाली है यदि किसी व्यक्ति को पानी हर्याली या लक्ष्मी जी का वहन उल्लू दिखाई दे तो समझ लीजिए कि उनकी धन संबंधी समस्या खत्म होने वाली है और मा लक्ष्मी की किरपा होने वाली है यदि हम रास्ते में कहीं जा रहे हैं और हमें पूरे सोलह सिंगार किये हुए दिखाई दें तो यह भी मालक्षमी की किरपा का इसारा ही है। ऐसा होने पर उस दिन कारिये में सफलता मिलने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। नारियल, शंक, मोर, हंस, फूल, आधी चीजें सुभह के समय दिखाई दें तो यह शुब शंकेत माना जाता है। सपताहक के सातों दिन अलग-अलग देवी देवताओं की पूजा के लिए माने गए हैं। शास्त्रों के अनुसार शुक्रवार को महालक्ष्मी की पूजा करने से विशेश करपा प्राप्त होती है। इस दिन यदि कोई कन्या आपको सिक्का दे तो यह बहुत ही शुब शंकेत है। ऐसा होने पर आपको समझ लेना चाहिए कि निकट भविशय में आपको धन लाब होने वाला है। यदि घर से निकलते ही आपको गाय दिखाई दे तो यह शुब संकेत है। अगर गाय सफेद हो तो यह बहुत ही शुब संकेत है। यदि किशी व्यक्ति के सपने में सफेद सांप या सोने जैसा सांप दिखाई दे तो यह भी मा लक्ष्मी का शुब संकेत है। ऐसा होने पर निकट भविशय में कोई विशेश प्राप्ती हो शक्ती है। यदि कहीं आते जाते आपको अगर सफेद सांप दिखाई दे तो यह शुब शंकेत माना जाता है। जब आपके ओफिस या घर में कोई उल्लू आ जाए तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपको बहुत बड़ा धनलाब होने वाला है। शास्त्रों के अनुसार महालक्ष्मी का वाहन उल्लू है। इसलिए यह घर में आए तो शुब है। किसी भी शुक्रवार को जब घर से निकलें तो सामने चोटी कन्या, पानी का कलस भरा हुआ दिखाई दे तो बहुत शुब है। कलस अगर भरा हो तो भविश्य में धनलाब मिलने वाला है। यदि कलस खाली हो तो यह अशुब माना जाता है। यात्रा पर जाते समय सीधे हाथ की और साप, बंदर, कुत्ता या कोई पक्षी दिखाई दे तो यह शुब संकेत है। जाड़ू या पोचा लगाते दिखाई दे तो यह भी शुब संकेत है। तो दोस्तों यह थे जब रोज सुबह होने लगे ऐसी बातें तो समझ लें तो समझ लें बदलने वाली है आपकी किस्मत। उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।